के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें हलो दोस्तो नमस्कार मेरे यूट्यूब चानल मनी मस्ती पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कल के लिए इंट्रडे स्टॉक्स के बारे में किनी स्टॉक्स में आपको नजर बनाया रखनी चाहिए किनी स्टॉक्स में आपको ट्रेड करना चाहिए तो दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दू अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब ने किया सब्सक्राइब के लिए साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजे ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले जी हाँ दोस्तो आपके सामने पहला स्टाक है जिसका मार्केट कैप आप देख सकते हो जोगी 714 करोन है जी हाँ दोस्तो यह स्माल कैप तो माइक्रो कैप कमपनी है करेंट मार्केट पार है और 99.07 का है जबकि आप हाई लोग पार है और 99.06 और 32.07 की यहां दोस्तो हाई के पास ही यह stock trade कर रहा है चलिए दोस्तो हम valuations की बात कर लें तो आपके सामने valuations का अकड़ा मैं फिलाल दिखा रहा हूँ जिसमें आप stock की P पा रहे हो 18.07% यहां stock की P है वहीं industry की P 18.07% पर है यहां दोस्तो यह company पहले look में तो महंगी company नहीं लग रही है चलिए दोस्तो और भी हम parameter बात कर लें दोस्तो अगर आप market cap देख चुके हो तो आपको enterprise value भी देखना चाहिए जहां पर आपको 545 करोण 714 करोण के मुकाबले में लहा है दोस्तो चलिए दोस्तो हम book value की बात कर लें आपके सामने book value है जो की 173 का है अगर हम EPS की बात करें दोस्तो तो 5,10,28 का EPS है जबकि आप price to book value की अगर हम बात करें तो 0,10,57 पर यह price to book मिलता है दोस्तो dividend की बात करें दोस्तो 3,10,04 प्रस्त की dividend है जबकि face value 2,10,00 दिखाई देती है दोस्तो चलिए दोस्तो यह तो हो गया company के valuations और company के बारे में चलिए दोस्तो आब हम business की तरफ चलते हैं business में सबसे पहले हम देखेंगे debt debt to equity आप आ रहे हो 0,74 प्रस्त जबकि आप अगर debt to equity देखते हो तो interest coverage जे सियो भी आपको देखना चाहिए जो की 1.53 प्रस्त दिखाई देता है दोस्तो जो की बहुत ही बहतर इस्तिती में है चलिए दोस्तो अगर हम sales की बात कर लें sales पर आ जाते हैं company के business पर आ जाते हैं जहांपर आपको sales growth 5 years की दिखा रहे है जो 0.46 प्रस्त पर है जबकि आप profit 5 years की minus 14.7 परस्त पा रहे हो जी हां दोस्तो profit company नहीं कमा रही है ये negative में है चलिए दोस्तो हम और भी parameters को चेक कर लेते हैं जिसमें आपको दिखाई देगा return on equity 5 साल की जो की 5.2 जीरो पर है जबकि हम return on equity 2 overall बात करें दोस्तो 3.74 परस्त की है जहां पर एक increasement दिखाई देती है दोस्तो अगर हम return on capital employed की अगर हम बात करें तो ये overall 6.64 पर है जबकि आप return on capital employed की अगर 5 साल का parameter देखोगे तो 6.99 परस्त है दोस्तो इसके लामा दोस्तो return on asset की अगर हम बात करें तो 2.12 परस्त की return on asset है pledge percentage दोस्तो फिलहाल company के पास नहीं है जबकि आप देखते हो operating profit margin जो company so off कर रही है वो पूरा overall 12.2 परस्त है जबकि operating profit margin अगर हम 5 साल का देखें तो 13.3 परस्त दिखाई देता है दोस्तो अगर हम net profit की बात करें तो company के पास फिलहाल net profit जो होता हुआ दिखाई दे रहा है वो 38.2 करोन पर है दोस्तो ये था company के बारे में fundamental तो दोस्तो हमने company के बारे में जाना चले दोस्तो अब हम company का नाम देख लेते हैं जी यहाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ HSIL Limited के बारे में जी हाँ दोस्तो अब हम इस company के chart के parameters को देखेंगे chart पर हम सीधे चलते हैं चलिए दोस्तो अब हम आ गया है company के chart पर जहाँ पर आप देख रहे हो वन डे का टाइम फ्रेम हमने लगाया है दोस्तो ये पूरा एनल्सिस के वल प्राइस एक्षण और रिस्क रिवार्ड पर बैठा है दोस्तो जहां पर आपको देखना चाहिए वन डे का आप चार्ट देखते हो तो आपको बहतर price action मुझे दिखाई देता है दोस्तों जहां पर आप volume बहतर पा रहे हो बहतर रिस्तितिम पा रहे हो RSI भी बहतर रिस्तितिम पा रहे हो चलिए दोस्तों हम तीनो time frame पर जो की देख लेते हैं one day का time frame पर मुझे बहतर price action दिखता है दोस्तों one week की अगर हम बात करें one week में आप देख सकते हो जहां पर one week में भी यह price मुझे बहतर दिखाई पड़ता है दोस्तों यह bullish price दिखाई पड़ता है दोस्तों अगर हम one month की बात करें दोस्तों one month में भी एक buyers signal फिलाहाल यहां पर दिखाई पड़ता है दोस्तो चलिए दोस्तो ये तो HSIL के अलग-अलग टाइम फ्रेम की बात हो गई अगर दोस्तो हम फिर से वन डे का चार्ट लगाते हैं जहां पर दोस्तो मैं अब इंडिकेटर्स की बात करूँगा जहां पर आप 200 दिन का इकस्पोनेंसियल मुविंग अबरेच पा रहा हो जो कि ये लाइन दिखा रहे हैं 71.65 पर 200 दिन का इकस्पोनेंसियल मुविंग अबरेच तो इसके ऊपर प्राइस है दोस्तो ये भी एक बहतर कंडिशन में दिखाई पड़ता है दोस्तो इसमें वालूम का भी बहुत मुझे लगता है कि एक बड़ी तेजी की संभावना तो दोस्तो अब हम बात करेंगे इसमें टार्गेट और इस्टापलास की अगर हम इंट्राडे की बात करें तो आपके सामने इंट्राडे का जो इस्टापलास आपको लगाना है वो एक यानवे रूपय कर लगाना है द साथी साथ 2-3 और लेवल पर आने पर भी क्रेक्षन होने पर भी चुकि प्राइस अपवर्डरेक्षन में है तो इसमें क्रेक्षन की संभावना बनती है अगर आप आरेसाई पर आप स्टाक्स को पाते हो, आप जरूर भाई करो, साथी साथ आप स्टापलास लगाओगे, 91 रुपए का, आपका टार्गेट सबसे पहला रहेगा दोस्तो, 105 रुपए, साथी साथ 107 रुपए और 109 रुपए का टार्गेट बनता है दोस्तो, तो मुझे लगता है रिस्क reward बहतर आपको दिखाई पड़ता है दोस्तों अगर हम start term की बात करें दोस्तों तो आपको start term में की stop loss लगाना है जो की 85 रूपय का है जहां दोस्तों 85 रूपय का आपको stop loss लगाना है जहां आप buying कर सकते हो 98, 87, 94 इन सभी levels पे आप buy कर सकते हो आपको target की जो रखना है वो सबसे पहला immediate target 115 रूपय का है साथी साथ यह 130 रूपय का दूसरा target done कर सकता है अगर हम start term दोस्तों मैं inform कर दूँ अगर हम start term की बात कर रहे हैं तो हम 2 से 10 दिनों तक की बात कर रहे हैं दोस्तों अर्था 2 weeks की हम trading 2 weeks की हम बात कर रहे हैं दोस्तों तो यह था दोस्तों कल के लिए intraday stocks के बारे में जिसमें आपको positions बनानी चाहिए और साथी साथ इसमें आप अगर hold रखे हो तो आपको इस target के लिए जाना चाहिए तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है साथी साथ मैं बताना चाहूंगा अगर आपने हमारे चैनल को share नहीं कहीं किया है तो आप अपने social media account facebook, instagram, whatsapp आप जहां भी चाहें share कर सकते हैं यह totally videos free आपकास्ट होती है दोस्तों तो आपको जरूर share करना चाहिए साथी साथ subscribe और like भी करना चाहिए वीडियो को दोस्तों अगर ताकि आगे की videos के लिए हमको प्रेणा मिन सके दोस्तों आप सब का हमारे videos में बने रहने के लिए हमारा videos अंतक देखने के लिए आपका बहुत भन्यवाद जय हिन